class study यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। तो आज UTTARAKHAND POLICE का भाग चौथा है, जिसने इससे पहले के भाग नहीं देखे हैं वो हमारी प्लेलिस्ट में जाके जरूर वॉच कर ले। तो आज की सीरीज का पहला क्वेश्चन है, किस टिहरी नरेश ने जनता को बिजली से अवगत कराया था? तो ये कौन से टिहरी नरेश से? कीर्ति शाह थे। कृषि बैंक की स्थापना किसने की थी? कीर्ति, सॉरी, कृषि बैंक की स्थापना की थी कीर्ति शाह ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, के सी एस आई की उपाधि किसे प्राप्त हुई है? तो के सी एस आई की उपाधि प्राप्त हुई है नरेंद्र शाह को। मनवेंद्र शाह कब राजा बने थे? तो मनवेंद्र शाह राजा बने थे अक्टूबर 1946 को। और कब तक राजा बने थे? यह राजा बने थे 1 अगस्त उन्नीस सौ उनचास तक यह राजा बने थे, क्योंकि फिर इसके बाद टिहरी साम्राज्य का भारत में विलय हो गया था। गढ़वाल का अंतिम राजा कौन था? तो गढ़वाल का अंतिम राजा था प्रद्युमन शाह। पंवार वंश का अंतिम राजा कौन था? तो पंवार वंश का अंतिम राजा था मनवेंद्र शाह। टिहरी गढ़वाल का भारत में विलय कब हुआ था? तो टिहरी गढ़वाल का भारत में विलय हुआ था 1 अगस्त उन्नीस सौ उनचास को। श्रीदेव सुमन की मृत्यु कब हुई थी? श्रीदेव सुमन की मृत्यु हुई थी 25 जुलाई 1945 को। रवाई कांड किसके शासनकाल में हुआ था? रवाई कांड नरेंद्र शाह के शासनकाल में हुआ था। उस समय नरेंद्र शाह टिहरी साम्राज्य में नहीं थे, वे कहीं विदेश यात्रा में गए थे। तो उन्हीं के साम्राज्य में एक सैनिक हुआ करते थे जिनका नाम था चक्र सिंह जुआल। चक्र, चक्र सिंह जुआल ने टिहरी की जनता पर गोलियां चलवा दी थी। उसी घटना को क्या कहते हैं? टिहरी, टिहरी साम्राज्य का जलियांवाला कांड कहा जाता है। नरेंद्र नगर की स्थापना कब हुई थी? नरेंद्र नगर की स्थापना हुई थी 1921 में। स्वामी रामतीर्थ को अंतर्राष्ट्रीय धार्मिक सम्मेलन में भाग लेने के लिए किसने भेजा था? तो किसने भेजा था? कीर्ति शाह ने। और स्वामी रामतीर्थ ने 1902 में हरिद्वार में किस संस्था की स्थापना की थी? यह क्वेश्चन आप कमेंट में बताएंगे। टिहरी में वेधशाला का निर्माण किसने करवाया था? तो कीर्ति शाह ने करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टिहरी राज्य में सर्वोच्च मंत्री कौन होता है? तो टिहरी राज्य में सर्वोच्च मंत्री होता है मुख्तियार। टिहरी राज्य में परगने के सैनिक शासक को क्या कहते थे? तो टिहरी राज्य में परगने के सैनिक शासक को कहते थे फौज राजपूत चित्रकला की पहाड़ी शाखा में एक नई शाखा गढ़वाली कलम का विकास किसने किया था? तो गढ़वाली कलम का विकास किया था श्यामदास तोमर और उनके वंशजों ने किया था। प्रताप शाह ने राजधानी में पहला खैराती सफाखाना कब स्थापित किया था? तो पहला खैराती सफाखाना कब स्थापित किया था? यह किया था अठारह सौ छिहत्तर में। अगर पेपर में पूछा जाएगा कि पहला खैराती सफाखाना स्थापित किसने किया था, तो किसने किया था? प्रताप शाह द्वारा किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नरेंद्र शाह ने हाईकोर्ट की स्थापना कब की थी? तो नरेंद्र शाह ने हाईकोर्ट की स्थापना की थी उन्नीस सौ अड़तीस में की थी। चंदकाल में दंड अधिकारी को क्या कहा जाता था? तो चंदकाल में दंड अधिकारी को क्या क्या कहते थे? डांडे कहा करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आज हमारा, नरेंद्र शाह ने नरेंद्र नगर में चिकित्सालय की स्थापना कब की थी? तो नरेंद्र शाह ने नरेंद्र नगर में चिकित्सालय की स्थापना की थी उन्नीस सौ पच्चीस में। टिहरी में रेड क्रॉस सोसाइटी की स्थापना कब हुई थी? तो टिहरी में रेड क्रॉस सोसाइटी की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ चौंतीस में हुई थी। ई गार्डनर को कुमाऊं कमिश्नर नियुक्त कब किया गया था? तो ई गार्डनर को कुमाऊं का कमिश्नर नियुक्त किया गया था तीन मई अठारह सौ पंद्रह को। सुदर्शन शाह और ब्रिटिश सरकार के मध्य संधि कब हुई थी? चार मार्च अठारह सौ बीस को संधि हुई थी। रवाई परगने को टिहरी गढ़वाल में शामिल कब किया गया था? तो रवाई परगने को टिहरी गढ़वाल में शामिल किया गया था अठारह सौ चौबीस में शामिल किया गया था। टिहरी राज्य में ब्रिटिश सरकार का राजनैतिक प्रतिनिधित्व कुमाऊं कमिश्नर को कब सौंपा गया था? यह सौंपा गया था 26 दिसंबर 1842 को सौंपा गया था। सुदर्शन शाह द्वारा रचित सभासार के कितने खंड थे? तो सभासार ग्रंथ की स्थापना किसने की थी? अगर पेपर में यह क्वेश्चन पूछा जाएगा कि सभासार ग्रंथ की स्थापना किसने की थी, तो सुदर्शन शाह द्वारा की गई थी और यह क्वेश्चन पेपर में काफ़ी बार पूछा गया है। तो सभासार ग्रंथ की स्थापना की थी सुदर्शन शाह द्वारा और इसके टोटल कितने खंड हैं? सात खंड हैं। सुदर्शन शाह ने राज दरबार का निर्माण कब किया था? तो सुदर्शन शाह द्वारा राज राज दरबार का निर्माण किया गया था अठारह सौ अड़तालीस में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कि नया दरबार का निर्माण किसने किया था? तो नया दरबार का निर्माण किया था कीर्ति शाह ने किया था। सुदर्शन शाह के बाद कौन टिहरी के राजा बने थे? तो सुदर्शन शाह के बाद टिहरी के राजा बने थे भवानी शाह। ये राजाओं का सीरीज, इनका क्रम याद करने के लिए एक छोटी सी ट्रिक है, आप उसमें ध्यान दें। सब पी के नम नम हुए, हुए क्या है? साइलेंट है, हुए साइलेंट है। तो एस से हो जाएगा सुदर्शन शाह, बी से हो जाएगा भवानी शाह, पी से हो जाएगा प्रताप शाह, के से हो जाएगा कीर्ति शाह, एन से हो जाएगा नरेंद्र शाह और एम से क्या हो जाएगा? मनवेंद्र शाह हो जाएगा। तो अगर यही क्वेश्चन में पूछा जाता है कि सुदर्शन शाह के बाद कौन टिहरी के राजा बने, तो टिहरी के राजा कौन बने थे? भवानी शाह। सब पी के। तो सुदर्शन शाह के बाद कौन बने? भवानी शाह बने। प्रताप शाह ने शासनकाल कब से कब तक किया था? 1871 से 1886 तक किया था। लगभग कितने वर्षों तक? लगभग 15 वर्षों तक शासन किया था। टिहरी के किस शासक के काल में अंग्रेजी शिक्षा का आरंभ हुआ था? तो टिहरी के प्रताप का के प्रताप शाह के शासनकाल में अंग्रेजी शिक्षा का आरंभ हुआ था। प्रताप शाह, तो प्रताप शाह ने किसकी किसकी शिक्षा पर किसके किसकी शिक्षा आरंभ किया था? इंग्लिश की, ठीक है। तो पी, पी से प्रताप और ई से इंग्लिश, प्रताप शाह। प्रताप शाह के बाद टिहरी का राजा कौन था? तो प्रताप शाह के बाद टिहरी का राजा कौन था? जो हमने अभी ट्रिक बताई थी उसी के हिसाब से हम इसका आंसर देते हैं, सब पी के नम। तो प्रताप शाह के बाद पूछा गया है, प्रताप शाह के बाद टिहरी का राजा कौन था? तो कौन था हमारा? कीर्ति शाह था। इसको याद रखना एग्जाम के लिए काफी महत्वपूर्ण होगी ये। कीर्ति शाह के अल्पवयस्क होने के कारण उनका संरक्षण कौन था? तो उनका संरक्षण था रानी गुलेरिया। और रानी गुलेरिया कौन थी? रानी गुलेरिया कीर्ति शाह की बीवी थी।
किस टिहरी नरेश का विवाह नेपाल के प्रधानमंत्री जंग बहादुर राणा की पौत्री से हुआ था? तो वे कौन थे? कीर्ति शाह थे। और कीर्ति शाह की शादी किससे हुई थी? रानी गुलेरिया देवी से। कीर्ति शाह को कब संपूर्ण सत्ता प्राप्त हुई थी? तो कीर्ति शाह को 31 दिसंबर अठारह सौ अट्ठानवे को पूर्ण शिक्षा, सॉरी, पूर्ण सत्ता प्राप्त हुई थी। किस टिहरी नरेश को कंपेनियन ऑफ इंडिया की उपाधि मिली थी? तो ये कौन से टिहरी नरेश थे जिनको कंपेनियन ऑफ इंडिया की उपाधि मिली थी? वह थे कीर्ति शाह। रवाई किस नदी के तट पर स्थित है? तो रवाई यमुना नदी के तट पर स्थित है। हिवेट संस्कृत पाठशाला का निर्माण किसने किया था? तो हिवेट संस्कृत पाठशाला का निर्माण कीर्ति शाह द्वारा किया गया था। नरेंद्र शाह गद्दी पर कब बैठे थे? तो नरेंद्र शाह गद्दी पर बैठे थे 1913 में गद्दी पर बैठे थे। नरेंद्र नगर टिहरी की राजधानी स्थानांतरण कब हुई थी? तो नरेंद्र नगर से टिहरी राजधानी स्थानांतरण हुई थी 1925 में। टिहरी गढ़वाल का प्रथम राजा कौन था? तो टिहरी गढ़वाल का प्रथम राजा कौन था? सुदर्शन शाह था। तो आज, आज हमारे Uttarakhand Police के सिलेबस के अकॉर्डिंग जो उत्तराखंड जीके के 40 क्वेश्चन आते हैं पेपर में, उनको हमने डिस्कस किया था। लेकिन आज के क्वेश्चन हमने वन लाइनर के फॉर्म में लिए थे। अगर आपको हमारे क्वेश्चन अच्छे लगे तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, सब्सक्राइब करना एंड लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करना। Thank you.